अब में 5 मिनट में खतम करता हूं कि गोबमूत्र से और क्या-क्या कर सकते है और क्या-क्या बाग बट्टी जी कहते हैं आंख के कोई भी रोग आंख के सभी रोग कफ के रोग है जो आंख में है जैसे मोतिया विंद हुआ यह कफ का रोग है केटरेक्ट जिसको आप अंग्रेजी में कहते है ग्लूकोमा ग्लूकोमा एक रोग है ना काला पानी काला रेटिनल डिटेच्मेंट एक रोग है जिसका तो दुनिया में कुछ भी इलाजी नहीं है रेटिनल डिटेच्मेंट का operation भी नहीं है उसका हो भी तो success नहीं है आप अमेरिका चले जाओ और किसी डॉक्टर को को retinal detachment का तो कहेगा operation कर सकता हूँ guarantee नहीं है विजन आएगा के नहीं तो retinal detachment glucoma cataract और आँखों में छोटी मोटी बीमारियां बहुते आँखें लाल होना आँखों से पानी निकलना आँखों में जलन होना तो छोटी-छोटी से लेकर सबसे खराब बीमारी retinal detachment ये सब गो मूत्र से ठीक होती है क्योर होती है शब्द पे ध्यान देना कंट्रोल नहीं क्योर होती है जड़ से खतम होती आप बुलेंगे जी क्या करें बस इतना ही करना है कि देशी काय का मूत्र कपड़े से छान कर एक-एक बूंद आँख में डाले आप में से किसी को चश्मा उतारना है अगर अपना तो जरूर डाले तीन महिने में आप लगाता है डाल के देख लीजे रेटिनल डिटेश्मेंट को एक साल लगता है लेकिन लगाता है गोमूत्र डालते रही है एक-एक बूंद बस इतना परियाबत है आँखों में बच्चों के कान बह रहे हैं कान आप जानते हैं छोटे-छोटे बच्चों के कान में मवाद निकलता है बस दो या तीन दिन एक-एक बूंद कान में गोमूत्र की डाल दीजे पूरा कान साफ हो जाएगा मवाद निकलना बन